नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो, लाइक करो एंड शेयर करो, जिससे हम आपके लिए बहुत ज़्यादा वीडियोस बनाते हैं वो आप तक पहुंच पाए और यह वीडियोस आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है और यह आपके लिए बहुत ज़्यादा गुणकारी भी होती है और आपके फायदे की बात होती है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। जी हाँ दोस्तों, आज हम इस वीडियो में अजवाइन की बात कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि आप अपनी त्वचा का रंग बहुत ज़्यादा निखारना चाहते हो, कुछ अलग और गोरा दिखना चाहते हो और लेकिन इन सब के लिए आपके पास टाइम नहीं मिल रहा, तो दोस्तों आपको निराश होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। आप घर बैठे ही कुछ खास टिप्स अपनाकर अपना रंग को गोरा कर सकती हैं। जी हाँ दोस्तों, आपके किचन में कुछ ऐसी चीजें हैं जिनका प्रयोग कर आप औरों से गोरा दिख सकती है। जी हाँ दोस्तों, यह आपकी त्वचा पर कुछ साइड इफेक्ट भी नहीं डालेंगे। चलिए दोस्तों, आप सीधा सीधा चलते हैं और जान लेते हैं कि कैसे आपको अजवाइन का प्रयोग करना है। आपका वक्त ज़ाया भी नहीं करते हम लोग। जी हाँ दोस्तों, त्वचा के भीतर तक जाकर गंदगी साफ करने के लिए एक चम्मच अजवाइन को पंद्रह मिनट तक उबालें और जब तक इसका पानी ठंडा ना हो जाए इसका पेस्ट बनाकर अजवाइन को चेहरे पर लगाएं। फिर इसे पूरी तरह सूखने के बाद अपना पानी अजवाइन वाले जीरे जो पानी है उसी से आपको साफ कर ले। जी हाँ दोस्तों, यदि आप ऐसा एक महीने तक करते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी त्वचा में कुछ रंगत आ गई है और आपका चेहरा बिल्कुल बेदाग हो चुका है और आपका चेहरा खूबसूरत हो चुका है। अगर आप त्वचा को चमत्कार बनाना चाहते हैं तो स्ट्रॉबेरी मास्क आपके लिए बेहतर विकल्प है। स्ट्रॉबेरी के कुछ टुकड़े को दही और शहद के साथ मिलाकर अच्छी तरह से मिला ले, चेहरे पर लगाए, कुछ देर बाद चेहरा साफ कर ले। देखेंगे कुछ ही दिनों में आपका चेहरा बहुत ज्यादा चमकने लगा है। जी हाँ दोस्तों, ऑयली त्वचा से आप यदि छुटकारा पाना चाहते हैं तो आप एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी और एक चम्मच गुलाब जल के साथ मिलाकर इसका पेस्ट बना लें। उसमें एक चम्मच नींबू का रस अच्छी तरह से मिलाएं। चेहरे पर लगाने के बाद इसे गुनगुने पानी से साफ करें। त्वचा को चमकदार बनाने और चेहरे की नमी को बरकरार रखने के लिए दही के साथ नींबू को निचोड़ें और दोनों को अच्छी तरह से मिलाएं। इसके बाद चेहरे पर पेस्ट करें और गर्दन पर लगाएं। 10 से 15 मिनट बाद फेस पैक को ठंडे पानी से धो लें और यदि आप इसको कुछ ऐसे करेंगे थोड़े दिन तक तो आपको अपने आप ही असर दिखना शुरू हो जाएगा। चलिए दोस्तों, अब अगले उपाय की तरफ बढ़ते हैं। इसके अलावा आप अपने चेहरे पर चार चम्मच टमाटर का रस, दो चम्मच नींबू और चार चम्मच ओटमील पाउडर का पेस्ट बनाकर अपने चेहरे पर लगाएं। दस मिनट तक इसे लगा रहने दें और उसके बाद आप अपना मुंह धो लीजिए। आप देखेंगे कि आपके दाग धब्बे बिल्कुल कम हो गए हैं और दाग धब्बे बिल्कुल हट ही गए हैं और आपका चेहरा भी ग्लो करने लगेगा। चेहरे के दाग हटाने और त्वचा को चमत्कार बनाने के लिए चार अंगूर का रस निकाल लें और इसमें थोड़ा सा आटा और बेकिंग सोडा मिलाकर चेहरे पर लगाएं और इसे पंद्रह मिनट बाद अच्छी तरह से पानी से मुंह धो लें और आपको नॉर्मल पानी से मुंह धोना है। लास्ट उपाय की ओर बढ़ते हैं। टमाटर और शहद का पैक लगाएं। इसके लिए आपको दो चम्मच टमाटर का रस, एक चम्मच शहद और उसे चेहरे पर लगाएं और 25 मिनट बाद अपना चेहरा साफ कर लें। इससे आप मुहासे, झाइयाँ, ब्लैकहेड्स आदि समस्या से निजात पा सकती हैं।
यदि आप इसका उपाय थोड़े महीने तक करेंगे या थोड़े दिनों में ही आपको इसका उपाय नजर आना लग जाएगा। तो दोस्तों, जाना आपने कि आपको गोरे होने के कितने सारे उपाय हैं। कोई भी उपाय कीजिए पर रेगुलर कीजिए और यह आपकी कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा और आपकी स्किन भी ग्लोई रहेगी। तो दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे ही टिप्स, ऐसी ही जानकारी लेकर आते रहते हैं। और दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आप सब भी इन उपायों का उपाय जरूर करें, आपको हंड्रेड परसेंट फायदा जरूर होगा।